Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सब लोगों के लिए लेकर आई हूँ half kg pineapple cake की recipe. Half K G pineapple cake बनाने के लिए कितना आपको cake Premix लेना है, कितना उसमें ऑयल लेना है, कितने इंच का आपको टिन लेना है, साथ में कितनी क्रीम लगेगी, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम केक का जो Premix है उसका measurement दिखा देते हैं कि half kg pineapple cake के लिए आपको कितना cake Premix लेना है। और यहाँ पर मैंने टॉपलाइट का cake Premix लिया है, आप किसी भी ब्रांड का cake Premix ले सकते हैं। तो वेट मशीन में आप देखिए मैं कितना cake Premix ले रही हूँ। यहाँ पर मैं 185 ग्राम करीब cake Premix लूँगी। यदि आपके पास इस तरह से वेट मशीन नहीं है तो 100 ग्राम्स के जो कप का measurement करने के लिए होता है आप उससे measurement कर सकते हैं। वैसे मैं हमेशा इस तरह से वेट मशीन से ही measurement करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने 185 ग्राम्स करीब cake Premix ले लिया है और अब हम इसको रख देते हैं वेट मशीन को साइड में। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी वनीला एसेंस। हम चाहे किसी भी फ्लेवर का केक बनाएं, हमेशा आपको ध्यान रखना है स्पंज में आप थोड़ा सा वनीला एसेंस ज़रूर डालिएगा। इससे जो कुछ भी अगर उसमें स्मेल होती है Premix में तो वो नहीं आती है। अब इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच करीब ऑयल, तीन टेबल टेबल स्पून करीब हमने इसमें ऑयल ऐड कर दिया है। उसके बाद अब इसमें हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो यदि हम इसे एमएल से आपको बताऊं तो मैंने यहाँ पर 120 ml करीब पानी लिया है। वैसे आप इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालिएगा। बस आपका जो केक का बैटर है बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, थोड़ा-थोड़ा पानी करके आप डालिएगा। तो यहाँ पर एक कप करीब मुझे पूरा पानी लग गया था। और अब हम इसको इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करूँगी। इलेक्ट्रिक बीटर से आपको इसे एक सौ दो, एक से दो मिनट करीब इसे आपको अच्छी तरह से बीट करना है। इससे इसका जो टेक्सचर होता है वह इसमें एकदम स्मूथ और फ्लफ़ी हो जाता है, जिससे कि जो हमारा केक है वो भी बहुत ही अच्छा फ्लफ़ी फ्लफ़ी बनता है। ये देखिए एक सौ दो मिनट के करीब हम मुझे इसको बीट करते हो गया है, तो कितना अच्छा तरह से इसका टेक्सचर आ गया है। अब हम ले लेते हैं केक का टिन। तो बहुत से लोगों का क्वेश्चन रहता है कि केक के टिन का आपको कितना इंच का लेना है हाफ के जी के लिए। तो हाफ के जी के लिए मैं हमेशा सिक्स इंच के केक का टिन का इस्तेमाल करती हूँ। तो हम मैंने सारा बैटर इसमें डाल दिया है और मैं इसे बेक करूँगी माइक्रोवेव में। तो अब मैंने केक जो हमने बैटर डाला है उसको ऊपर से थोड़ा हम स्पून से अच्छी तरह से इक्वल कर लेंगे। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा टैप कर लेंगे। तो मैंने माइक्रोवेव को 180 डिग्री पे 10 मिनट के लिए प्री हीट पे लगा दिया था। यदि आपके पास माइक्रोवेव नहीं है, गैस है, तो आप उसे भी 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मेरा जो माइक्रोवेव है वो प्री हीट हो चुका है। तो हम केक को रख देते हैं और टाइम सेट कर देते हैं थर्टी मिनट्स का। ट्वेंटी फाइव से थर्टी मिनट्स में जो हमारा केक होता है वो अच्छी तरह से बेक हो जाएगा।
और यदि आप ओटीजी पे भी इसे बेक करते हैं तो भी आप 180 डिग्री पर उसे 10 मिनट के लिए पहले प्री हीट कर लीजिएगा, उसके बाद 25 से 30 मिनट्स के लिए उसे बेक कर लीजिएगा। जो केक है आपका बहुत अच्छी तरह से बेक हो जाएगा। ये देखिए 30 मिनट्स हो चुके हैं और हमारा केक एकदम बन के तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब मैं इसे चेक भी कर लेते हैं हम इसे। तो ये देखिए पूरा क्लीन आ रहा है, मतलब जो हमारा केक है वो अच्छी तरह से कुक हो चुका है। उसके बाद इसे जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे। तो सबसे पहले तो इसके जो साइड्स हैं हमें उस तरह से इसमें इस तरह से नाइफ़ चला देना है, इससे ये बहुत इजीली तरीके से निकल आता है। मैं कभी भी बटर पेपर नहीं लगाती हूँ, हमेशा केक के जो टिन होता है पहले मैं ऑयल से ग्रीस करती हूँ, उसके बाद मैदे से डस्ट कर देती हूँ। इससे कभी भी मेरा जो केक है कभी भी तले में चिपकता नहीं है। और आप ये देखिए केक कितना अच्छा बना है। अब इसको हम कट कर लेंगे। केक कट कर कैसे करते हैं इसका वीडियो मैं पहले भी शेयर किया है, मैंने जो केक डेकोरेशन की वीडियो है उसमें मैंने बताया है। तो यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ मैंने तीन लेयर कट करी हैं और ऊपर का जो ऊपर का जो पार्ट होता है ना जो उठ जाता है तो उसको भी मैंने अलग से अलग रख दिया है, उसको भी आज हम यूज़ करने वाले हैं। अब हम जो क्रीम होती है उसका measurement कर लेते हैं। तो क्रीम हमें मैं यहाँ पर रिच कंपनी की इस्तेमाल कर रही हूँ और क्रीम हमेशा आपकी एकदम चिल्ड होनी चाहिए, क्रिस्टल वाली नहीं होनी चाहिए कि बहुत ज़्यादा उसमें बर्फ़ जमी है। यदि आप फ्रीज़र में रख रखते हैं क्रीम को तो जब भी इस्तेमाल करना है तो आप उसको पहले से थोड़ी आधा घंटे पहले निकाल दीजिएगा। ये देखिए 182 ग्राम्स मैंने यहाँ पर लिया है क्रीम को और इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा वेनिल सॉरी पाइनएप्पल एसेंस। और हम इसको अब अच्छी तरह से क्रीम को फेंट लेंगे। या मैं यहाँ पर इलेक्ट्रिक बीटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। यदि आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप हैंड विस्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे इलेक्ट्रिक बीटर से जल्दी काम हो जाता है तो मैं हमेशा इसी का इस्तेमाल करती हूँ। तो हमें इसे पहले एक मिनट के लिए अच्छी तरह से ऐसे हाई स्पीड पर अच्छी तरह से बीट करना है। जब एक मिनट करीब हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें डालूँगी आइसिंग शुगर। तो यहाँ मैंने चार चम्मच करीब आइसिंग शुगर लिया है। तो आइसिंग शुगर आप जब भी केक डेकोरेशन करें या केक बनाएं तो ज़रूर जो क्रीम होती है उसमें आइसिंग शुगर डालेगा। इससे जो अब भी जिस जब भी हम इसकी क्रीम से कोई भी डिज़ाइन बनाएंगे ना, ये तो बहुत अच्छी तरह से उसकी डिज़ाइन होल्ड करती है। जो उसमें आइसिंग शुगर में कॉर्न स्टार्च होता है वो हमारी क्रीम को होल्ड करता है, तो जो डिज़ाइन होती है वो बहुत सुंदर आती है। तो बहुत से लोगों के होता है ना दिक्कत होती है कि उनकी क्रीम मेल्ट होती है, तो आप जब भी क्रीम बनाएं तो उसमें आइसिंग शुगर डालिएगा, कभी भी वो आपकी क्रीम मेल्ट नहीं होगी। ये देखिए हमारी आइस जो क्रीम है अच्छी तरह से रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसे हाफ कर लेंगे क्योंकि मैं जो फ्लावर केक में बनाने वाली हूँ वो येलो कलर की बनाऊँगी और बाकी जो मैं केक को कवर करूँगी वाइट कलर से करूँगी। तो मैंने हाफ हाफ कर ली है क्रीम को। और अब मैं नीचे की तरफ थोड़ा सा क्रीम लगा देती हूँ, इससे जो केक हमारा यहाँ वहाँ नहीं खिसकता है। बहुत से लोगों का जो केक होता है वो खिसक जाता है, तो इस तरह से आप थोड़ी सी नीचे क्रीम लगा लीजिएगा। और अब इसमें हम डालेंगे शुगर सिरप। शुगर सिरप बनाना भी बहुत आसान है। एक कप पानी में आप दो से दो चम्मच करीब शक्कर लीजिएगा, उसे थोड़ी देर के लिए उबाल लीजिएगा और उसके बाद जो ठंडा हो जाए उसके बाद आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं।
और जो ऊपर का जो पार्ट था ना, जो उठा हुआ था, हमने बोला था कि हम उसको इस्तेमाल करेंगे, तो उसके आपको छोटे-छोटे टुकड़े लेना है और इस तरह से नीचे लगा देना है इस तरह से। इससे क्या होगा, एक तो आपके जो भी कुछ भी वेस्ट नहीं बचेगा के, आ, केक का, सारे जो आ, पूरा केक है इसमें इस्तेमाल हो जाएगा। साथ में जो आपका आ, केक है इससे ऊंचा भी दिखेगा, थोड़ा सा चौड़ा भी दिखेगा। तो हम थोड़े-थोड़े छोटे-छोटे टुकड़े करके आपको इस तरह से अंदर करना है। फिंगर की सहायता से आप थोड़ा-थोड़ा हल्के हल्के हाथ से आप इसे प्रेस कर देंगे तो वो अच्छी तरह से चिपक जाएगा। उसके बाद हम इसमें क्रीम लगाएंगे। तो क्रीम लगाना भी बहुत आसान है, बस बीच की तरफ से क्या क्रीम को रखिए, उसे राइट लेफ्ट करते हुए अपने जो नाइफ़ है उसको राइट लेफ्ट करते हुए इसे आप फैला दीजिएगा। और यदि आपको इस तरह से फैलाना नहीं आता है तो आप किसी आइस जो होता है ना पाइपिंग बैग होते हैं उसमें भर के आप उसको थोड़ा सा कट लगा के उसके बाद आप इसे हाँ, केक जो क्रीम होती है उसको केक पे अच्छी तरह से फैला सकते हैं। और साथ में आप देखिए मैं नीचे की तरफ जो हमने टुकड़े लगाए हैं केक उस पर मैं क्रीम लगा रही हूँ। इससे क्रीम से क्या होगा, वो जो केक के जो टुकड़े हैं एक दूसरे से चिपक जाएंगे, फिर वो बाहर नहीं निकलेंगे और केक हमारा ऊंचा भी दिखेगा, साथ में बड़ा भी दिखेगा। अब देखिए सिर्फ मैंने अब यहाँ नीचे की लेयर ही तैयार की है, लेकिन नीचे की लेयर ही कितनी बड़ी दिख रही है, नीचे कुछ भी स्पेस नहीं छूटता है इससे अगर हम जब केक के टुकड़े नीचे लगा देते हैं। तो अब मैंने सेकंड वाला लेयर भी यहाँ रख दिया है और यहाँ पर मैं आइसिंग जो सॉरी शुगर सिरप है उसको लगा देती हूँ और उसके बाद क्रीम को भी लगा देते हैं। और यहाँ पर मैंने कोई भी पाइनएप्पल क्रश इस्तेमाल नहीं किया है। बहुत से लोग अंदर की तरफ पाइनएप्पल क्रश डालते हैं, पर मैं आज बाहर पाइनएप्पल लगाने वाली हूँ, इसलिए मैं अंदर की तरफ कोई भी क्रश नहीं डाल रही हूँ। लेकिन यदि आपको अंदर भी पाइनएप्पल क्रश पसंद है तो आप मार्केट में बहुत इजीली मिल जाते हैं, तो आप अंदर भी पाइनएप्पल क्रश डाल सकते हैं, या आपके पास पाइनएप्पल हो तो पाइनएप्पल को बारीक काट के भी इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं आज जो पाइनएप्पल इस्तेमाल करूँगी वो मैंने घर पे ही प्रिजर्व किए हैं, वही पाइनएप्पल मैं डाल लूँगी, पर वो भी पाइनएप्पल मैं ऊपर, जो ऊपर की तरफ ही मैं उससे डेकोरेट करूँगी, इसलिए मैं अंदर नहीं डाल रही हूँ। तो अब ये लास्ट लेयर भी हमने केक का लगा लिया है और उसे भी हमने अच्छी तरह से शुगर सिरप लगा दी है। अब हम क्रीम को भी लगा देते हैं। बाहर की तरफ जो क्रीम होती है थोड़ी ज़्यादा होती है, तो आप अंदर बहुत ज़्यादा क्रीम मत लगाइएगा। क्रीम बाहर की तरफ जो ऊपर के तरफ हमारा वो चारों तरफ राउंड होता है, ऊपर का जो स्पेस होता है उसको कवर करने के लिए क्रीम हमें ज़्यादा लगती है, तो अंदर बहुत ज़्यादा क्रीम मत लगाइएगा, बाहर के लिए ज़्यादा क्रीम बचा के रखिएगा। इससे क्या हमें कुछ भी डिज़ाइन बनाने में भी इजी होता है, साथ में हमारा जो केक है उसका लुक भी अच्छा आता है क्योंकि क्रीम से अच्छी तरह से कवर हो जाता है। तो इसलिए मैं कभी भी अंदर की तरफ ज़्यादा क्रीम नहीं लगाती हूँ, हमेशा बाहर ही ज़्यादा क्रीम लगाती हूँ। तो ऊपर की तरफ तो क्रीम लग गई है, अब हम जो साइड होते हैं उसके किनारे तरफ अच्छी तरह से क्रीम को लगा लेते हैं। बस आपको तो थोड़ी थोड़ी करके क्रीम लगाते जाना है, अपने जो नाइफ़ है उसको राइट लेफ्ट करते जाइएगा। क्रीम जो होती है ईजिली तरीके से केक में लग जाती है। ये देखिए हमारी जो क्रीम है कितनी अच्छी तरह से लग चुकी है। और ऊपर के जो एजेस होते हैं मैं उनको भी अच्छी तरह से क्लीन कर देती हूँ इस तरह से।
ये देखिए केक हमारा कितनी अच्छी तरह से क्लीन हो चुका है और बहुत अच्छी तरह से जो क्रीम है वो भी लग चुकी है। मैंने क्या जो एक कॉम होता है मार्केट में बहुत आसान तरीके से मिल जाता है, वो कॉम लिया है। इससे जो केक में एक लाइन से लाइनिंग आ जाती है, इससे केक हमारा बहुत अच्छा दिखने लगता है। तो उससे मैंने कॉम को चला दिया है। और उसके बाद जो हमने अलग से क्रीम को रख दिया था उसमें हम डालेंगे येलो कलर। तो इस क्रीम को मैंने फ्रिज में रख दिया था, कभी भी बाहर मत छोड़िएगा। जब भी किसी भी क्रीम से जब आपको डिज़ाइन बनानी हो तो आप उसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखिएगा। तो अब मैंने येलो कलर डाल के उसे मैं थोड़ा सा इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करूँगी। इससे जो कलर होता है हमारी क्रीम में अच्छी तरह से लग जाता है। अब थोड़ा सा कलर मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और डाला है। तो मैं थोड़ा सा पहले इसे मिक्स करूँगी, उसके बाद इलेक्ट्रिक बीटर से बीट कर देंगे। क्या जब हम लिक्विड कलर हम क्रीम में डालते हैं ना तो हमारी क्रीम थोड़ी सी मेल्ट होने लगती है। तो लेकिन यदि आप उसे क्रीम को इलेक्ट्रिक बीटर से थोड़ा सा बीट कर देंगे ना तो हमारी क्रीम फिर से अच्छी अच्छी तरह से होल्ड होने लगती है, फिर वो लिक्विड ही नहीं रहती है। तो आप इस तरह से करिएगा। तो अब हम मैं यहाँ पर ले लेती हूँ स्टार नोज़ल। तो यहाँ पर मैं स्टार नोज़ल की डिज़ाइन कर रही हूँ। हाफ़ के जी में अधिकतर स्टार नोज़ल से ही अब जो डिज़ाइन है वो बनाती हूँ, क्योंकि उससे इजीली भी होता है और जल्दी भी बन जाता है और उसकी जो डिज़ाइन होती है वो काफ़ी सुंदर आती है। तो क्रीम को मैंने पाइपिंग बैग में भर लिया है और अब ले लेते हैं हम अपने केक को और उसमें डेकोरेट कर देते हैं। तो इसकी डिज़ाइन बहुत ही सिंपल होती है, बस आपको एक डॉट रख के उसे एक ज़ीरो का शेप बना देना है। इस तरह से एक इस तरह से डॉट रखिए और गोल कर दीजिएगा। तो ये बस हमारा एक फ्लावर की जो डिज़ाइन होती है वो आ जाती है। बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लगती है मुझे स्टार नोज़ल की और सिंपल भी होती है, साथ में जल्दी भी बन जाती है। यदि आपको किसी को दो से तीन घंटे में केक डेकोरेट करके देना हो तो आप इस वाली डिज़ाइन को बना सकते हैं। तो पूरे बॉर्डर में मैंने बना दिया है और बीच की तरफ भी मैं एक रोज़ बना दूँगी। अब मैं नीचे बॉर्डर बनाऊँगी। तो नीचे बॉर्डर मैं डॉट डॉट करके बना रही हूँ और हमेशा जब भी आपको केक को बड़ा दिखाना है तो आप उसकी जो बॉर्डर है वो दो बनाइए। जैसे मैं अभी एक बॉर्डर बना रही हूँ, उसके बाद मैं इसी इसी डिज़ाइन को थोड़ा से ऊपर एक बार और बनाऊँगी, इससे जो हमारा केक होता है बड़ा दिखता है। तो अभी देखिएगा, जैसे अभी तो मैंने सिर्फ एक ही एक ही बॉर्डर बनाई है तो अभी आप केक का लुक देख सकते हैं। लेकिन जैसे ही मैं इसकी सेकेंड लाइन बनाऊँगी, इससे जो हमारा केक का लुक है एकदम चेंज हो जाता है, वो बड़ा दिखने लगता है। तो आप ये देखिएगा, बस हमें सेकंड लाइन भी उसकी भी थोड़ा थोड़ा पास पास में हमें इस तरह से डॉट्स बनाते जाना है और जो हमारी बॉर्डर होती है वो चौड़ी हो जाती है और फिर इससे जो हमारा केक होता है बड़ा दिखने लगता है। इससे हाफ़ के जी के केक का जो लुक होता है बहुत अच्छा आ जाता है। तो ये देखिए ये हो गया है। उसके बाद जो हमने मैं पाइनएप्पल ले रही हूँ उसको लगा रही हूँ। तो ये पाइनएप्पल प्रिजर्व करके रखे हुए थे शुगर में, सीरे में अच्छी तरह से पका लेते हैं, फिर उसको हम फ्रीज़र में रख देते हैं। और यदि आपके पास इस तरह से नहीं है तो आप फ्रेश पाइनएप्पल भी लगा सकते हैं। तो हमें पूरे में पहले तो मैं बॉर्डर बॉर्डर में पाइनएप्पल लगा रही हूँ, उसके बाद साइड और बीच में भी लगा दूँगी।
तो कितना आसान था आज का केक बनाना। इस तरह से आप बनाइएगा, बहुत आसान तरीके से बन जाता है। पूरा measurement मैंने आपको इस वीडियो पे बता दिया है कि कितना आपको क्या premix लेना है, कितना ऑयल लेना है, कितना पानी लेना है, कितनी क्रीम लेनी है, वो सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो पे आप लोगों के संग शेयर कर दी है। उसके बाद भी यदि आप लोगों के मन में कुछ क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो इस तरह से हम देखिए पूरे पाइनएप्पल अच्छी तरह से लगा दिए हैं और साइड में भी हम लगा देंगे, क्योंकि हमने अंदर कोई पाइनएप्पल नहीं डाला है तो इसलिए हम बाहर बहुत सारे पाइनएप्पल लगाते हैं, इससे बहुत अच्छा लुक भी आता है। तो ये देखिए बहुत साइड में भी हमने सारे पाइनएप्पल लगा दिए हैं। बस हमारा जो केक है बिल्कुल रेडी हो चुका है। हाफ़ के जी का केक भी आप देख सकते हैं कितना बड़ा दिख रहा है। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब ये हमारा जो पूरा देखिए बीच में भी मैं थोड़े थोड़े से पाइनएप्पल लगा दे रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें थोड़ी सी जो सिल्वर बॉल्स होती हैं उनको लगा रही हूँ। इससे जो केक में हमारी जो चमक बहुत अच्छी आ जाती है, इसलिए मैं इस तरह से सिल्वर बॉल्स डाल देती हूँ। तो बस रेडी है हमारा केक। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much watching my video. Bye bye.